तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा दस इतिहास Haryana Board की नई किताबें भारत एवं विश्व जो है उस किताब का पाठ नंबर तीन के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। पाठ का नाम है विश्व के प्रमुख दर्शन। चलो शुरू करते हैं। और ये प्रश्न जो है ना कोई पहले के पेपरों में नहीं आए हुए हैं क्योंकि भैया किताब नई नहीं है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चंस है ये मैंने अपने अंदाजे के हिसाब से एज my experience तो मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड करे हैं। बाकी मैं आपको रिकमेंड करूँगा अगर आपको पेपर की तैयारी करनी है इस बुक से, मतलब इस बुक में आपको कोई आइडिया नहीं है तो अभ्यास के प्रश्न उत्तर जरूर से कर लेना, क्योंकि ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन अभ्यास के प्रश्न उत्तरों में से ही देखने को मिलेंगे, तो इसीलिए वहाँ पे ज़्यादा फोकस रखना। और इसमें भी जो है ना आपको महत्वपूर्ण उनमें से भी मैंने जो काम काम के प्रश्न है वो छांट के लिखे हैं यहाँ पे, और एक आध प्रश्न अगर अपने पास से जो है बुक में छूट गया है काम का तो वो लिख दिया है। तो अब चलो शुरू करते हैं, देखते हैं यहाँ पे। बाकी जो है ना आपको सारा कंटेंट रिटर्न में मिल जाएगा, आपको जो है हर एक चैप्टर के नोट्स, क्वेश्चन आंसर यानी अभ्यास के प्रश्न उत्तर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एमसीक्यूज, ये सारी चीज़ें लिखी हुई मिलेंगी, वीडियोज़ भी मिल जाएंगी, मतलब नोट्स की बजाय वहाँ पे चैप्टर का सोल्यूशन मिलेगा। तो सारी चीज़ें वीडियोज़ की फॉर्म में भी है, रिटर्न में भी है, जैसा आपको मन करे वैसा कर सकते हो। वेबसाइट है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है C C L chapter dot com, यहाँ पे विजिट कर लेना। Harayana Board वालों को जो है ना एम सी क्यूज़ वगैरह जो बाकी सब्जेक्ट के लिख रखे हैं हमने वो पेपरों में से लिख रखे हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप उनको भी प्रिपेयर कर सकते हो। और बाकी के जो क्वेश्चंस वगैरह भी हैं वो अपडेट कर रहे हैं हम साथ के साथ में, तो चेकआउट कर लेना। अब शुरू करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। वैदिक दर्शन में मनुष्य जीवन को उन्नत बनाने वाले चार पुरुषार्थों के नाम लिखिए। चार पुरुषार्थों के नाम हमको बताने हैं। वो चार पुरुषार्थ है धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ठीक है। तो ये चार पुरुषार्थ होते हैं। वैदिक दर्शन के चार महत्वपूर्ण स्रोतों के नाम लिखिए। चार जो है महत्वपूर्ण स्रोत है जहां से हमें वैदिक दर्शन की जो भी गतिविधियां हैं, जो भी चीज़ें हैं उनके बारे में पता लगता है। पहले हैं वेद। चार वेद होते हैं, तो वेदों का जिक्र नहीं करना है क्योंकि हमें सिर्फ स्रोतों का नाम बताना है। तो वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। जैन दर्शन के पांच महाव्रतों के नाम लिखिए। पांच महाव्रत है जैन धर्म के अंदर। तो पहला है अहिंसा, अमरिसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य सबसे इंपॉर्टेंट है इनमें बाकियों से, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, गौतम बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं के नाम लिखिए। पहली घटना थी महाभिनिष्क्रमण, दूसरी थी संबोधि, धर्म चक्र परिवर्तन और महापरिनिर्वाण। ये जो है ना डिटेल में पढ़ोगे जब आप तो लाइफ के अंदर चार स्टेजेस आई थी। एक तो था उसका बचपन, उसका जिंदगी कैसी थी, उसके बाद में उसने घर बार छोड़ दिया, परिवार त्याग दिया, और ज्ञान की प्राप्ति के लिए निकला। एक टाइम पे ज्ञान प्राप्त हुआ, उसके बाद उसने उस ज्ञान को यहाँ पे आके बांटा इस लेवल पे, और उसके बाद यहाँ पे उसने अपने शरीर को त्याग दिया, यानी कि उनकी मृत्यु हो गई। तो ये पूरी चार स्टेजेस बता रखी है। सभी दर्शनों का अंतिम लक्ष्य क्या है? सभी दर्शनों का एक ही लक्ष्य है और वह है दुखों के मूल कारण से मनुष्य को मुक्ति दिलाकर उसे मोक्ष की प्राप्ति करवाना। गायत्री मंत्र किस वेद से संबंधित है? वन मार्क्स क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये कंफ्यूज करने के लिए। और देखो, अगर वन मार्क्स के अगर एक एक नंबर के प्रश्न आपको करने हैं ना, तो मैंने जो एमसीक्यूज बना रखे हैं उनसे कर लेना, क्योंकि वो मैंने चैप्टर में से जो मेन मेन पॉइंट्स थे उनके ऊपर एमसीक्यूज बनाए हैं। तो आप जो है ना डायरेक्टली क्वेश्चन प्रश्न जो है वो याद करना, पढ़ना मतलब, और उसके बाद उत्तर याद कर लेना, ठीक है। डायरेक्ट याद करना है तो आसानी से आप उसको कर पाओगे और एक एक नंबर के आपके जो प्रश्न उत्तर वो बढ़िया हो जाएंगे। बाकी अगर चाहो तो मैं उसको जो है अलग से भी लिख दूंगा प्रश्न और उत्तर डायरेक्टली, बट सेम ही चीज़ है यार एमसीक्यूज में भी और वहाँ पे भी वो सेम चीज़ लिखना है, ज़्यादा बढ़िया लॉजिक रहता नहीं है, है ना। तो मैं वेट कर रहा हूँ कि भैया कोई पेपर वेपर हो तो उससे ज़्यादा अच्छे से आइडिया लगे। अगर आपका कोई यूटी या कुछ भी होता है, कोई भी पेपर होता है और उसमें आपका इतिहास से जो है पेपर में आता है, तो आपको कमेंट में सिर्फ ये बताना है भैया ये पर्सन हमारे पेपर में आया है। उससे होगा क्या, हम इन चैप्टर्स को जो क्वेश्चन हैं उनको अपडेट करते जाएंगे और धीरे धीरे जो है ना ये आने वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनको जो है बहुत सारा जो है ज्ञान की चीज़ें मिलेंगी, उनके काम आ पाएगा ये कंटेंट बहुत ज़्यादा। अभी आपके भी काम आएगा, बाद में किसी और के और ज़्यादा काम आएगा, तो इसीलिए आप ये काम कर सकते हो। जो है कमेंट में आपको बस क्या करना है, क्लास बतानी कि ये क्लास है, हो सके तो चैप्टर बता देना, नहीं याद आए तो कोई बात नहीं, तो क्लास बतानी है, क्योंकि क्लास सिक्स से लेकर टेंथ तक सारी किताबें बदली हैं, तो क्लास जो है आपको बतानी पड़ेगी कि आप कौन सी क्लास की, कोई भी वीडियो पे कमेंट कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो वहाँ पे जो है क्लास बतानी है, मान लो Class 10th में आप, तो टेंथ की क्लास टेन लिखना है और उसके बाद में वो पर्सन लिख देना बस आपको। उत्तर हम अपने आप ढूंढते रहेंगे, उसका कोई आपको उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट हाँ, वो जो है हो सकता है आप यूटी होते रहेंगे ना बीच बीच में, तो बाद में जो है फाइनल एग्जाम में वही पर्सन पूछे जाए तो उनको हम यहाँ पे अपडेट कर देंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, तो आप ही के काम भी आ सकते हैं दोबारा से, तो इसीलिए आपको करना पड़ेगा यार इतना तो। तो वेट, हम भी उम्मीद करेंगे आप कर दोगे, इतनी सी कमेंट तो कर ही दोगे। चलो देखते हैं, गायत्री मंत्र हो गया हमारा ऋग्वेद से, ये सबसे प्राचीन वेद है हमारा, ठीक है। मतलब इससे ये चार वेद है टोटल, तो सबसे पुराना वेद है और इसके अंदर जो है मंत्र ही मंत्र भरे पड़े हैं संस्कृत भाषा में। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व के चार दर्शनों के नाम लिखिए। अब हमने पाठ के अंदर कितने सारे पढ़े हैं, हमें सिर्फ चार, कोई से चार याद आ जाए ऐसा नहीं है, ये प्रश्न का उत्तर वेरी कर सकता है स्टूडेंट टू स्टूडेंट। वैदिक दर्शन, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन, पारसी दर्शन, यहूदी दर्शन, कन्फ्यूशियस दर्शन, कितने सारे दर्शन थे, तो आपको कोई चार बता देने हैं, ठीक है। वैसे आसान तो यही है, आसान वाले लिख दिए मैंने क्योंकि याद भी रहेंगे। वैसे इनमें सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा ना आपका वो है बौद्ध दर्शन और एक है हमारा वैदिक दर्शन। ये दो दर्शन जरूर से अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, मतलब अगर नोट्स मैंने जो लिख रखे हैं या तो वहाँ से या फिर चैप्टर को पढ़ लेना वहाँ पे से, उन पॉइंट को अच्छे से याद करना है, क्योंकि बौद्ध दर्शन और वैदिक दर्शन से मुझे लग रहा है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि बहुत ज़्यादा जो है एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस रहने वाले हैं, तो इसलिए उनको अच्छे से कर लेना। बाकी दर्शनों पर इतना ध्यान ना भी दो तो चल जाएगा काम तुम्हारा।
जैन दर्शन व बौद्ध दर्शन में क्या-क्या समानताएं हैं, समानताएं हमको बतानी है। तो हमें चार समानताएं देखने को मिली, चार नहीं है वैसे बहुत सारे पॉइंट बना सकते थे बट मैंने चार ही पॉइंट बनाए। तो पहला है, दोनों ही धर्मों ने वैदिक कर्मकांडों और वेदों की अपौरुषेयता का विरोध किया। अहिंसा तथा सदाचार पर दोनों ही धर्मों ने बल दिया। कर्मवाद, पुनर्जन्म तथा मोक्ष दोनों ही धर्मों में शामिल थे। दोनों धर्मों में प्रचार प्रसार के लिए भिक्षु संघों की स्थापना पर बल दिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, गौतम बुद्ध के द्वारा बताए गए अष्टमार्ग का वर्णन करो। ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आएगा तो भैया पांच नंबर में आएगा सीधा, छोटे की उम्मीद मत करना इससे, बहुत आसान प्रश्न नहीं रहने वाला, मतलब ठीक है, डिफिकल्ट भी नहीं कह सकता मैं कि भैया ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है, बट ठीक है, डिसेंट क्वेश्चन है और ये अष्टमार्ग के ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस मुझे लग रहे हैं इस चैप्टर से, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो अष्टमार्ग में जो है ना आठ चीज़ें बतानी है आपको, आठ रास्ते, आठ के आठ पॉइंट बताओगे तभी लेजिट रहेगा। ऐसा नहीं है कि आपने सात पॉइंट लिख दिए, आठ के आठ याद करने पड़ेंगे आपको। इनमें जो है ना सारों में कॉमन रहेगा आपका सम्यक, ठीक है ना, ये सम्यक जो है एक वर्ड है तो सब में मिलेगा ये आपको स्टार्टिंग में। तो उसके बाद आपको बस ये याद रखने हैं, दृष्टि, संकल्प, वाणी, कर्म, जीविका, प्रयास, स्मृति, समाधि, ठीक है। चलो अब इनको जानते हैं। सम्यक दृष्टि यानी कि दृष्टि यानी कि देखना, क्या देखोगे, सत्य असत्य, पाप पुण्य, इनको पहचानना आना चाहिए आपको। इनके आदि के भेद करने से ही चार आर्य सत्यों में विश्वास पैदा होता है। संकल्प, तृष्णा से दूर रहना, मानसिक व नैतिक विकास का संकल्प आपको लेना है। वाणी, मीठी वाणी बोलिए, मन का आपा खोलिए, है ना, वही हमेशा सत्य और मीठी वाणी बोलनी चाहिए। कर्म, हमेशा सच्चे और अच्छे कर्म करने हैं। जीविका, अपनी जीविका के लिए पवित्र तरीके अपनाने हैं। पवित्र तरीके क्या होते हैं वो समझते हो ना आप, मतलब कि बुरे काम नहीं करने जो आपके मतलब लगता है या फिर समाज कहता है कि ये बुरे हैं तो वो काम आपको नहीं करने हैं। प्रयास, अपने को अच्छा बनाने का प्रयास करना है और शरीर को अच्छे कार्य में लगाने के लिए उचित परिश्रम भी करना है। स्मृति, अपनी गलतियों को हमेशा याद रखकर विवेक और सावधानी से कर्म करने का प्रयास करना है। समाधि यानी कि मन को एकाग्र करने के लिए ध्यान लगाना, समाधि जानते हो ना, ध्यान लगाना, कोई तो समाधि कहते हैं, तो ध्यान लगाना आपको अपने शरीर में, मन में। तो ये है। अगला प्रश्न देखते हैं और ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है इस चैप्टर से, वो है वेद क्या है, ये कितने प्रकार के होते हैं, उनका विस्तार से वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन जो है वेरी कर सकता है, आपसे पूछेंगे वेद क्या है, उनका विस्तार से वर्णन कीजिए, वेद कितने प्रकार के होते हैं उनका वर्णन कीजिए, ऐसे कुछ भी घुमा सकते हैं, वो आपको सोचना पड़ेगा। बस कंसेप्ट सेम है, उत्तर सेम है, थोड़ा सा इनको प्रश्न को बदला जा सकता है। मैंने, मेरे को लगा भैया ये आसान तरीके से याद रह जाएगा आपको, मतलब इसमें हम जानेंगे वेद क्या होते हैं और कितने प्रकार के होते हैं, वर्णन भी करना है, या फिर आपसे सीधा बोलेंगे वेदों का वर्णन कीजिए, ठीक है, तो कैसे भी करो उत्तर यही रहेगा आपका।
अब यहाँ पे उत्तर में क्या लिखना है, वेद क्या, पहले देखो आपको अपने हिसाब से लिखना है। अगर बोले कि सब वेद कितने प्रकार के होते हैं उनका वर्णन कीजिए, तो आपको सीधा यहाँ से स्टार्ट कर देना है, ये वेद चार प्रकार के होते हैं और भैया लग जाओ, शुरू हो जाओ कहानी पे। लेकिन अगर हमसे पूछे कि वेद क्या, खाली यही प्रश्न आ जाए तो, तो देखो वेद क्या होते हैं। वेद संसार का प्राचीनतम प्रमाणिक पवित्र एवं दार्शनिक साहित्य है। भारतीय मान्यता के अनुसार वेद शाश्वत है और वेद ईश्वर की वाणी है। ये है हमारे वेद। अगर हमसे पूछा जाए वेद क्या है तभी आपको ये लिखना है, नहीं तो आपको अगर पूछा जाए कितने प्रकार के हैं तो सीधा बताना है वेद हमारे चार प्रकार के होते हैं। अब उनका वर्णन करना है, वर्णन तो पूछा जाने के चांसेस हैं ही। पहला है हमारा ऋग्वेद। यह सबसे प्राचीन वेद है जिसमें देवताओं के आह्वान करने के मंत्र हैं। इसमें दस मंडल एवं दस हजार पाँच सौ बावन मंत्र हैं। यजुर्वेद, इस वेद में कर्म की प्रधानता है। इसमें चालीस अध्याय और उन्नीस सौ पचहत्तर मंत्र हैं जिसमें अधिकतर यज्ञ के मंत्र शामिल है। सामवेद, यह वेद भारतीय संस्कृति का मूल है। इसमें ऋग्वेद के मंत्रों का संगीतमय आरोप, ये आरोप में कुछ मुझे शक हो रहा है, कुछ और लिखा होगा यहाँ पे, संगीतमय तरीके से जो है इनको लिखा गया है यहाँ पे, तथा देवताओं की पूजा के मंत्र शामिल है। अथर्ववेद, यह वेद जन सामान्य से जुड़ी समस्याओं के समाधान तथा जीवन व समाज के नियमों का संकलन है। यह वेद ब्रह्म ज्ञान का उपदेश देता है, वह मोक्ष का उपाय भी बताता है। इसमें गणित, विज्ञान, आयुर्वेद, समाजशास्त्र, कृषि विज्ञान, चिकित्सा विधि एवं रोग से संबंधित ज्ञान भी शामिल है। तो ये है हमारे वेदों के बारे में। और इसके आगे एक प्रश्न और है जो आने के कभी-कभी चांसेस हो सकते हैं। मैंने कुछ एक जो है, मैं मैंने जब ट्वेल्थ तक का पढ़ा है तो आइडिया लग जाता है यार, बार-बार पेपरों को एनालाइज करें कैसे क्वेश्चन ये पूछे जा सकते हैं। तो ये भी है कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेंसी कि हीनयान और महायान के बीच में पूछा जाए कि हीनयान और महायान का वर्णन कीजिए, या फिर आपसे ये पूछ, पूछ सकते हैं कि हीनयान और महायान कौन थे, क्या था, ऐसा भी कुछ करके पूछा जा सकता है आपसे। तो हुआ क्या था, आसान है बिल्कुल से। द्वितीय बौद्ध संगति के बाद बौद्ध दर्शन दो भागों में टूट गया था। पहला था हीनयान और दूसरा था महायान। हीनयान जो है गौतम बुद्ध के द्वारा बनाए गए नियमों में कोई परिवर्तन नहीं चाहते थे, कोई परिवर्तन नहीं चाहते, मतलब कट्टर वो नियमों के पालन करते थे जो महात्मा बुद्ध ने बोला था, गौतम बुद्ध ने बोला था कि भैया ये ये कानून है, तो सेम टू सेम उनको कानून का पालन करना था। जबकि महायान समय में समय के साथ गौतम बुद्ध के बनाए नियमों में बदलाव चाहते। सिंपल बात है, ये बदलाव नहीं चाहते हीनयान वाले, और महायान वाले बदलाव चाहते थे कि कानून को समय के हिसाब से बदल देना चाहिए। ठीक है, तो ये थे आपके महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर इस चैप्टर से, और ये बढ़ सकते हैं। देखो एक इजी सा तरीका, अगर ये वीडियो आप देख रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में पेज का लिंक मैं दे दूंगा डायरेक्टली, वहाँ से आप जो है चैप्टर थ्री के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर वाला जो है मतलब अलग से दिख जाएगा आपको, तो वहाँ पे क्लिक मारोगे तो आपको यहाँ पे प्रश्न दिख जाएंगे। अगर ये ग्यारह ही हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर ये बढ़े मिलते हैं तो वहाँ से याद कर लेना। बाकी वीडियो जब पाँच सात प्रश्न और ऐड हो जाएंगे मैं इसको अपडेट कर दूंगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए वो आपका ही वेट है भैया, आप कमेंट करोगे तभी हमें पता चलेगा, और अपने पास से तुक्के नहीं बढ़ाने आपको बिल्कुल भी, अगर पेपर में आता है तभी करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये बढ़ सकते हैं, तो आपको ज़रूर से वहाँ पे एक बार जाके चेकआउट कर लेना है, उससे आप ही का फ़ायदा, मेरा तो कुछ होना नहीं है, वैसे भी सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मैं लिख रहा हूँ, इतनी मेहनत कर रहा हूँ, तो मन करे तो लाइक वाइक भी कर देना, नहीं करे तो कोई बात नहीं। चलो वीडियो करते हैं ख़त्म। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है, तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।